हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ आप स्वस्थ और खुश होंगे। दोस्तों, बात चाहे फिल्मी दुनिया की हो, असल जिंदगी की, हर महिला सुंदर और गोरी दिखना चाहती है। वो चाहती है कि सभी लोग उसकी ओर अट्रैक्ट हो। इसके लिए वो अपने चेहरे पर नए-नए एक्सपेरिमेंट को ट्राई करती है। कई बार ये एक्सपेरिमेंट बहुत सी महिलाओं पर काम भी करते हैं, लेकिन कई बार इसके प्रभाव चौंकाने वाले होते हैं, जिनसे न सिर्फ उनके चेहरे खराब होते हैं बल्कि इससे उनके हेल्थ पर भी असर पड़ता है। आपको बता दें, बॉलीवुड में भी एक एक्ट्रेस ऐसी थी जिसके कॉम्प्लेक्शन की चर्चा आजकल काफी होती है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं बॉलीवुड एक्ट्रेस काजोल की, जिन्होंने सांवले रंग के साथ फिल्मों में एंट्री ली थी, लेकिन आज लोगों के उनके अचानक गोरा होने पर यकीन नहीं होता है। तो आइए जानते हैं आखिर कैसे बदली काजोल के चेहरे की काया। दोस्तों, hindi सिनेमा की जानी मानी एक्ट्रेस काजोल आज किसी पहचान की मोहताज नहीं है। 90 के दशक में अपने एक्टिंग करियर की शुरुआत करने वाली काजोल ने अब तक hindi सिनेमा में कई हिट फिल्में डिलीवर की हैं। फिल्मों के अलावा काजोल सोशल मीडिया पर भी काफी एक्टिव रहती हैं, जहां कई बार उन्हें स्किन टोन के लिए तानों का सामना करना पड़ता है। जानकारी के लिए बता दें कि काजोल ने जब डेब्यू किया था तब उनका स्किन टोन सांवला था, लेकिन आज काजोल को देखकर कोई नहीं कह सकता कि उनका स्किन टोन एक समय पर सांवला था। जानते हैं क्यों? क्योंकि काजोल आजकल अपनी स्किन का खास ख्याल रखती हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार काजोल डेली सोने से पहले अपनी स्किन को साफ करती हैं। जी हाँ, वो अक्सर बिस्तर पर जाने से पहले अपने चेहरे का पूरा मेकअप उतारती हैं और मेकअप उतारने के बाद वो नाइट क्रीम जरूर लगाती हैं। उनका मानना है कि हर दिन चेहरे से मेकअप उतारना जरूरी होता है और वो चाहे कितनी भी थकी क्यों ना हो, मेकअप उतारना कभी नहीं भूलते। इसके अलावा अच्छी और गहरी नींद लेने से स्किन स्वस्थ रहती है, इसलिए काजोल अपनी नींद के साथ किसी भी तरह का समझौता नहीं करती हैं। अच्छी नींद लेने से न सिर्फ स्किन पर ग्लो आता है बल्कि इससे मेटाबॉलिज्म बूस्ट होता है, जिससे आपका वजन कंट्रोल में रहता है। काजोल का कहना है कि अच्छी नींद लेने से आपका मूड बेहतर होता है और इम्यूनिटी बूस्ट होती है। इसके साथ ही काजोल अपनी स्किन को हाइड्रेट रखने के लिए भी भरपूर मात्रा में पानी पीती हैं। कहते हैं पानी स्किन पर ग्लो बरकरार रखने के लिए बेहद ज़रूरी होता है और इस बात को काजोल भी अच्छी तरह समझती हैं। काजोल का मानना है कि पानी का सेवन करने से स्किन पर निखार आता है, इसलिए सही मात्रा में पानी पीना बहुत ही ज़रूरी है। साथियों, फिल्म हो या फिर कोई इवेंट, काजोल हर जगह स्माइल करते हुए नजर आती है। आपको बता दें कि चेहरे की खूबसूरती को बढ़ाने में स्माइल काफ़ी कारगर होती है, इसलिए 45 के पार भी काजोल काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत नजर आती हैं। इसके साथ ही एक्ट्रेस रोज़ाना एक्सरसाइज करना भी नहीं भूलती। वो कहती है कि पहले फिटनेस को लेकर ज़्यादा कॉन्शियस नहीं थी, लेकिन बेटी के जन्म के बाद उन्होंने इस सब बातों पर ध्यान देना शुरू किया और जिसके बाद में उन्हें काफ़ी बेहतर रिजल्ट मिला। वो हर दिन कम से कम 30 मिनट एक्सरसाइज करना नहीं भूलती। साथ ही एक हेल्दी डाइट रूटीन फॉलो करती हैं। उनका मानना है कि शायद इन्हीं कारणों से उनके चेहरे की चमक आज भी बनी हुई है। दोस्तों, काजोल की इन ब्यूटी सीक्रेट्स को आप भी फॉलो करके लंबे समय तक जवां नजर आ सकती हैं। उम्मीद करती हूँ आप भी इन टिप्स को ज़रूर फॉलो करेंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलूंगी आपसे ऐसी नई और आपके फ़ायदे की जानकारी लेकर। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। Take care and bye bye.